तो दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करेंगे कोरियन मूवी जिसका नाम है tobeautifultoliemovie। Movie की स्टार्टिंग होती है हमारी फीमेल लीड से जिसका नाम होता है जू यंग जू। यंग जू अपनी सजा काट रही होती है एक जेल में एक फ्रॉड के चलते। काफी दिन बीतने के बाद जो जेल का वार्डन और ऑफिसर होते हैं वो यंग जू को एक रूम में बुलाते हैं। वहां पर पहुंचकर यंग जू बता रही होती है कि मैं काफी टाइम से अपने रिहेबिलिटेशन के लिए वुड वर्क कर रही हूँ। यंग जू बहुत ज्यादा उदास होती है और वो बोल रही होती है कि मैं अपनी सिस्टर की वेडिंग के लिए एक वुडन डक बना रही हूँ। कहा जाता है कि ये फॉर्च्यून की ब्लेसिंग है। ये सब मैं अपनी सिस्टर के लिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है। मेरी सिस्टर मेरे मदर और फादर की तरह है मेरे लिए। जब भी मैं अपनी सिस्टर के बारे में सोचती हूँ तो फिर मुझे याद आता है कि उसने मेरी फीस के लिए अपना हाई स्कूल का एक साल मिस कर दिया था। ये कहकर वो रोना स्टार्ट कर देती है और वहाँ पर जो भी ऑफिसर बैठे होते हैं वो भी उसकी बात सुनकर रोने लग जाते हैं।
इस वजह
से यंग जू को परोल अप्रूव कर दिया जाता है। इसके बाद यंग जू को उसके सेल में भेज दिया जाता है और वहाँ पर उसके साथ में कई और भी कैदी होते हैं। वो उन सबको एक्टिंग करना सिखा रही होती है, लेकिन उनमें से कोई भी एक्टिंग नहीं कर पा रहा होता कि वो सैड हैं। इस वजह से यंगजू बोल रही होती है तुम सबको गिव अप कर देना चाहिए। तभी सेल के बाहर एक ऑफिसर आती है और वो यंगजू को बुला रही होती है। अपना नाम सुनकर यंगजू बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। फिर वो अपने सेलमेट से बोल रही होती है कि झूठ बोलना एक नेचुरल गिफ्ट है और तुम लोगों को ऐसे बोलना चाहिए झूठ ताकि ऐसा ना लगे कि तुम फोर्स कर रहे हो अपने आप को। ये कहकर वो बाहर चली जाती है अपने सेल से। उसके बाहर जाते ही उसकी एक सेल मेट डोर के पास आती है और उससे बोल रही होती है कि बाहर तुम मेरा इंतजार करना, मैं तुम्हें कॉल करूंगी। लेकिन यंगजू रिप्लाई नहीं करती। फिर इसके बाद दूसरी सेलमेट भी डोर पर आती है तो फिर जो पहली वाली सेलमेट होती है उससे बोल रही होती है कि ये वाकई में एक रियल बिच है। दूसरी सेलमेट बोल रही होती है कि तुम्हें आखिर में पता ही चल गया। जेल से रिहा होने के बाद यंगजू एक टेलीफोन बूथ में जाती है और वहां पर उस अपनी सिस्टर को कॉल करती है, लेकिन वो कॉल पिक करता है उसकी सिस्टर का होने वाला हस्बैंड। यंगजू की सिस्टर अपने हस्बैंड के साथ एक शॉप में आई होती है अपनी वेडिंग ड्रेस के लिए। जैसे पता चलता है कि उसकी सिस्टर का कॉल आया होता है तो फिर वो अपने हस्बैंड से फोन लेती है और बाहर चली जाती है बात करने के लिए। यंगजू अपनी बहन से बोल रही होती है कि मैं रिहा हो गई हूँ। सिस्टर कह रही होती है ठीक है। फिर यंगजू बोल रही होती है क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई है और तुम ये बताओ जिसने कॉल पिक किया था क्या वो तुम्हारा फ्यूचर हस्बैंड है? सिस्टर हाँ बोलती है। यंगजू खुश होकर बोल रही होती है तुम्हें याद है ना कि मैं तुम्हारे लिए ड्रेस चूज करूंगी वेडिंग के लिए, तुम बस मेरा वेट करना, मैं तुमसे मिलने के लिए आ रही हूँ। ये सुनते ही उसकी सिस्टर बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाती है। फिर यंगजू पूछने लग जाती है कि तुम इतनी सरप्राइज क्यों हो गई हो, क्या तुमने ड्रेस तो चूज नहीं कर ली है? सिस्टर मना करती है और उसे बता रही होती है कि अभी मैं अपने इन-लॉज के साथ में हूँ तो फिर मैं बिल्कुल ठीक रहूंगी, क्यों ना तुम ऐसा करो कि तुम रेस्ट ले लो या फिर किसी ट्रिप पे चली जाओ। यंगजू कह रही होती है कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम मेरी वजह से एम्बेरस हो रही हो। सिस्टर मना कर देती है। फिर यंगजू गुस्से में बोल रही होती है कि तुम अपने इन-लॉज को बता देना कि मैं यूएस या फिर जापान में पढ़ने के लिए गई हूँ और तुम चिंता मत करना, भले तुम्हारा फोन ऑफ हो मैं तुम्हें ढूंढने में कामयाब हो जाऊंगी। और ये कहकर वो फोन रख देती है। कुछ देर बाद वो एक ट्रेन में बैठ जाती है और बुसान की ओर जा रही होती है।
है।
काफी देर तक ट्रैवल करने के बाद यंगजू अपनी सीट पर ही सो जाती है। फिर एक स्टेशन पे वो ट्रेन रुकती है। उस स्टेशन पे एक पर्सन चढ़ता है और वो जाके यंगजू के सामने वाली सीट पर बैठ जाता है। उस पर्सन का नाम होता है हीचोल।
है।
हीचोल बहुत ज्यादा खुश होता है और उसके हाथ में एक रिंग होती है।
है।
वहीं पास ही में एक और आदमी होता है जो कि हीचोल की ओर देख रहा होता है।
है।
अचानक से वो ट्रेन स्टार्ट हो जाती है तो फिर जो हीचोल के हाथ में रिंग होती है वो गिर जाती है।
फिर हीचुल देखता है कि वो रिंग यंगजू की सीट के नीचे गिरी हुई होती है। फिर हिचकिचाते हुए हीचुल यंगजू के पैर के बीच में अपना हाथ डालता है ताकि वो अपनी रिंग निकाल सके। और जैसे वो रिंग तक पहुंचता है तभी यंगजू की आंखें खुल जाती है और वो हीचुल को देखने के बाद चिल्लाने जाती है और साथ ही में उसे पीटना स्टार्ट कर देती है। काफ़ी देर तक पीटने के बाद यंगजू शांत हो जाती है। फिर हीचुल से समझा रहा होता है कि जैसे तुम सोच रही हो मैं वैसा पर्सन नहीं हूँ। यंगजू कह रही होती है कि तुम्हारे जैसे जितने भी ऑफेंडर हैं वो सारे सेम ही लाइन बोलते हैं। फिर हीचुल कह रहा होता है कि मेरा नाम हीचुल है और मैं एक फार्मासिस्ट हूँ। मैं योंगकांग विलेज में बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड पर्सन हूँ। मुझे पता है कि हम आज के बाद कभी भी नहीं मिलेंगे, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि आपके दिमाग में मेरे लिए एक बुरी फीलिंग हो। मैं ऐसे टाइप का पर्सन नहीं हूँ और मैं वहाँ पर नीचे अपनी मॉम की रिंग लेने के लिए गया था। मैं किसी को प्रपोज करने जा रहा हूँ और ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अचानक से हीचुल की नोज ब्लीड स्टार्ट हो जाती है। फिर वो खड़ा होता है और वो वॉशरूम की ओर जा रहा होता है। तभी वो आदमी भी खड़ा होता है जो कि हीचुल को घूर कर देख रहा होता है। वो हीचुल से जाके जानबूझकर टकरा जाता है और उसकी पॉकेट में से वो रिंग निकाल लेता है और ये सब होते हुए यंगजू देख लेती है। कुछ ही मिनट बाद अगला स्टेशन आने वाला होता है और यंगजू उस चोर की ओर देख रही होती है जिसने कि वो रिंग चुराई होती है। फिर वो याद कर रही होती है कि उससे जेल की वार्डन ने कहा होता है कि तुम ट्रबल से दूर रहना। कुछ मिनट बाद वो ट्रेन स्टेशन पर रुक जाती है तो फिर यंगजू भी ट्रेन से नीचे उतर जाती है और वो उस चोर का पीछा कर रही होती है। पीछा करते करते यंगजू उस चोर के पास एकदम से जाती है और उसकी आंखें बंद कर लेती है और उससे बोल रही होती है कि पहचानो मैं कौन हूँ। वो चोर बोल रहा होता है मुझे नहीं पता। तभी यंगजू उसकी पॉकेट में हाथ डालती है और वो रिंग निकाल लेती है। वो चोर उसे दूर करता है। फिर यंगजू बोल रही होती है मुझे माफ कर दो, मुझे लगा कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो। वो चोर कुछ भी नहीं कहता और वहां से चला जाता है। यंगजू के हाथ में वो रिंग होती है और बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। तभी जो उसकी ट्रेन होती है वो दोबारा चलना स्टार्ट हो जाती है। यंगजू भागकर अपनी ट्रेन का पीछा कर रही होती है। फिर वो अपनी विंडो के पास पहुंच जाती है जहाँ पर वो बैठी होती है, लेकिन वो विंडो क्लोज होती है। तो फिर वो देख रही होती है कि हीचुल सीट पर बैठा होता है और उसे चिल्लाकर बोल रही होती है कि मेरा बैग बाहर फेंक दो। हीचुल कुछ भी नहीं समझ पाता है और वो ट्रेन वहां से चली जाती है। यंगजू बहुत ज्यादा परेशान होती है, इस वजह से वो ट्रेन स्टाफ के रूम में जाती है और वहां पर वो अपने बैग के बारे में बता रही होती है और साथ ही में बता रही होती है कि उसके सामने वाली सीट में एक पर्सन बैठा है जिसका नाम है हीचुल। ट्रेन स्टाफ टीसी को कॉल करते हैं और उससे पूछ रहे होते हैं हीचुल के बारे में। टीसी चेक करता है, उसे पता चलता है कि हीचुल स्टेशन पर उतर गया और उसने कोई भी बैग सबमिट नहीं किया है। ये बात सुनने के बाद स्टाफ यंगजू के पास जाता है और उसे बता रहा होता है कि हीचुल ने कोई भी बैग सबमिट नहीं किया है लॉस्ट एंड फाउंड में। अगर वो हमें कॉल करेगा तो फिर हम आपको कॉन्टेक्ट करेंगे, अभी आप यहाँ से जा सकते हो। यंगजू कुछ भी नहीं कहती, वहां से चली जाती है। कुछ घंटे बाद वो हीचुल के विलेज यानी कि योंगकांग विलेज में पहुंच जाती है। विलेज में पहुंचते ही सबसे पहले वो हेयर ड्रेसर की शॉप में जाती है और वहां पर कुछ लेडीज से पूछ रही होती है हीचुल के बारे में। तभी जो हेयर ड्रेसर होती है वो बोल रही होती है कहीं ये लड़की योंगकांग फार्मेसी के हीचुल के बारे में बात तो नहीं कर रही है। फिर वहां पर जो लेडी बैठी होती है वो बोल रही होती है कि हाँ ये उसी के बारे में बात कर रही है, वो मेयर का बेटा। तभी दूसरी लेडी बोल रही होती है कि हाँ वो मेयर का बेटा जो कि तुम्हारे बेटे का दोस्त है। पहली लेडी बोल रही होती है कि हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, वो मेरे बेटे योंग डुक का फ्रेंड है। दूसरी लेडी बोल रही होती है कि हीचुल अपने टाइम पर एक टॉप स्टूडेंट था और योंगडुक एक टॉप बुली तुम्हारे बेटे यंगडुक ने हीचुल का सर फाड़ दिया था, जिस वजह से उसकी जो ग्रैंड मदर थी वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थी।
था।
पहली लेडी यानी कि योंगडुक की मॉम बोल रही होती है कि तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो।
ही
हीचुल की ग्रैंड मदर उसे बहुत ज़्यादा एडोर करती और वैसे भी तुम्हें पता है कि उनकी फैमिली में जो भी बेटा है वो बहुत ज़्यादा प्रीशियस है।
थी।
और वैसे भी तुम्हें पता है कि उनकी फैमिली में जो भी बेटा है वो बहुत ज़्यादा प्रीशियस है। उसकी मॉम हमेशा से एक बेटा चाहती थी और लक के लिए उसने मेरी पैंटीज भी बोरो की थी। तभी योंगजू उनसे कुछ पूछने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन वो सारी लेडी उसे इग्नोर कर देती हैं। योंगडुक की मॉम उनसे बोल रही होती है कि उनका सिर्फ़ एक बेटा नहीं बल्कि एक बेटी भी है। और जब हिचुल की बहन पैदा हुई थी उस दौरान उसकी मॉम की डेथ हो गई थी।
है।
अब करीबन इस बात को बीस साल बीत गए हैं।
थी।
हीचुल की जो ग्रैंड मदर थी वो होप कर रही थी कि हीचुल की मॉम को एक और बेटा हो, लेकिन उसकी मॉम बहुत ज़्यादा वीक थी, इस वजह से वो मर गई और उस पूरे टाउन ने उसकी ग्रैंड मदर को स्कॉल्ड किया बहुत ज़्यादा।
हो।
योंगजू दोबारा कोशिश करती है पूछने की, लेकिन वो दोबारा इग्नोर कर देते हैं, इस वजह से योंगजू वहाँ से जा रही होती है।
है।
तभी यंग डॉग की मॉम योंगजू से बोल रही होती है कि तुम्हें हीचुल फार्मेसी में नहीं मिलेगा, क्यों ना तुम डायरेक्ट ही मेयर के घर पे चली जाओ, वहाँ पर वो तुम्हें मिल जाए शायद। ये सुनकर योंगजू वहाँ से बाहर चली जाती है और वो बाहर जाकर एक टैक्सी लेती है। टैक्सी में बैठने के बाद जो ड्राइवर होता है वो उससे पूछ रहा होता है कि मैं आपको कहाँ पर लेकर जाऊँ। तभी योंगजू बोलती है कि मुझे मेयर के घर पे जाना है। ये सुनते ही वो ड्राइवर चौंक जाता है और उससे पूछ रहा होता है कि तुम मेयर के घर पे क्यों जाना चाहती हो।
यंग
योंगजू कह रही होती है कि मैं उनकी नई डॉटर इन लॉ हूँ। ये सुनते ही वो ड्राइवर अपनी कार की स्पीड तेज करता है और कुछ ही देर में वो उसे मेयर के घर पे पहुँचा देता है। मेयर के घर के बाहर पहुंचकर वो ड्राइवर अपनी कार से नीचे उतरता है और वो भागकर घर के अंदर चला जाता है। योंगजू भी कार से बाहर निकलती है और वो घर की ओर देख रही होती है। तभी वहाँ पर एक ग्रैंड मदर आ जाती है।
और वो
योंगजू की ओर देख रही होती है। योंगजू उनसे पूछ रही होती है कि मैं हीचुल से मिलने के लिए आई हूँ। ग्रैंड मदर कह रही होती है कि तुम काफी लेट हो गई हो क्योंकि हीचुल तो मर चुका है।
है।
ये सुनते ही योंगजू घबरा जाती है और बोल रही होती है कि जो सब मैंने देखा कहीं वो गोश्त तो नहीं है। फिर उस घर के अंदर से एक लेडी और वो ड्राइवर बाहर निकलते हैं। वो लेडी योंगजू से पूछ रही होती है क्या तुम हीचुल से मिलने के लिए आई हो? योंगजू हाँ कहती है। तभी वो लेडी योंगजू के हाथ पे वो रिंग देखती है और वो काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाती है। फिर वो ड्राइवर उस लेडी से कुछ कह रहा होता है। योंगजू रिंग को देखती है और उस लेडी से बोल रही होती है कि मैं समझाने जा रही हूँ कि ये रिंग मेरे हाथ में क्यों है।
तभी वो लेडी बोल रही होती है कि हिचुल घर पे नहीं है और शायद जो उसके फादर हैं वो भी फार्मेसी पे हैं और मैं उसकी आंट हूँ। ग्रैंड मदर टैक्सी ड्राइवर के पास जाते हुए उससे पूछ रही होती है कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ। टैक्सी ड्राइवर बोल रहा होता है कि मदर क्या आपको याद नहीं है कि मैं आपका तीसरा सन इन लॉ हूँ। ग्रैंड मदर कह रही होती है कि तुम काफ़ी लेट आए हो क्योंकि मेरे थर्ड सन इन लॉ की डेथ हो गई है। ये सुनते ही योंगजू की सांस में सांस आती है। इसके बाद हिचुल के जो अंकल होते हैं वो योंगजू को उसकी फार्मेसी में लेकर जाते हैं जहाँ पर उसके फादर होते हैं। वहाँ पर पहुंचकर योंगजू वो रिंग बाहर निकालते हैं और हिचुल के फादर को दे रही होती है। हिचुल के फादर पूछ रहे होते हैं क्या तुम मेरे बेटे को डेट कर रही हो? योंगजू कह रही होती है कि जैसा आप सोच रहे हो वैसा बिल्कुल नहीं है। फिर हिचुल के फादर उसके अंकल को वहाँ से बाहर भेज देते हैं। उनके जाने के बाद यंगजू कह रही होती है कि इसे एक्सप्लेन करना काफी कॉम्प्लिकेटेड है, बस आप ऐसा सोचिए कि मैंने इस रिंग को कहीं से उठाया है, मैं अभी ऐसी पोजीशन में नहीं हूँ कि मैं आपको सब कुछ बता सकूँ। तभी फार्मेसी में एक ऑफिसर पहुंच जाता है। हिचुल के फादर यंगजू से बोल रहे होते हैं कि तुम अचानक से यहाँ पर आ गई और तुम्हारे पास ये वेडिंग रिंग है, साथ ही में तुम मेरे बेटे के बारे में बात कर रही हो, तुम्हें ढंग से एक्सप्लेन नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। यंगजू ऑफिसर को देखकर घबरा जाती है और वो बोल रही होती है कि जैसा आप सोच रहे हो बिल्कुल वैसा ही है। मैं आपको सच बताती हूँ कि मैं आपके बेटे से अच्छे टर्म्स में नहीं मिली हूँ, इसमें मेरी भी गलती है लेकिन आपके बेटे ने भी मिस्टेक की है। ये सुनकर हिचुल के फादर बोल रहे होते हैं क्या उसने मिस्टेक की है? यंगजू बोल रही होती है कि ऐसा नहीं है, बस मैं आपको ये रिंग वापस करने आई हूँ। तभी वो ऑफिसर यंगजू से बोल रहा होता है कि तुम ऐसा बोल रही हो कि हमारे हिचुल ने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है। हिचुल के फादर भी बोल।
बोल रहे होते हैं कि तुम्हारे बोलने से ऐसा ही लग रहा है कि मेरे बेटे ने कोई बहुत बड़ी मिस्टेक की है, तुम मेरे बेटे से कैसे मिली हो और तुम हो कौन। तभी अचानक से योंगजू एक्टिंग करना स्टार्ट करती है और बोल रही होती है कि तुम सारे लोग बहुत ज़्यादा मीन हो, आप लोग प्लीज़ मुझसे कुछ भी मत पूछो। ये कहकर वो रोते हुए बाहर जा रही होती है। तभी एक और लड़की उस फार्मेसी में पहुंच जाती है और वो योंगजू से बोल रही होती है कि तुम कैसी हो, मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है हिचुल से। ये लड़की हिचुल की बहन होती है, उसका नाम होता है सोमी। योंगजू कुछ भी समझ नहीं आता और वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। फिर वो सारे उसे उठाते हैं और हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। हॉस्पिटल में पहुंचकर योंगजू को अंदर ले आया जाता है चेकअप के लिए। वो सारे लोग बाहर खड़े होते हैं, जो ऑफिसर होता है वो हिचुल के दूसरे अंकल होते हैं। कुछ ही देर में और भी कई फैमिली मेंबर पहुंच जाते हैं और वो सारे हिचुल के बारे में बात कर रहे होते हैं। योंगजू को होश आता है और वो बाहर जाने की कोशिश कर रही होती है। तभी वो देखती है कि बाहर वो सारे फैमिली मेंबर होते हैं हिचुल के। इस वजह से वो एक पेशेंट की फैमिली के साथ घुल मिल जाती है और वहां से बाहर निकलने की कोशिश कर रही होती है। दूसरी ओर हिचुल एक रेस्टोरेंट में होता है और वहां पर अपने फ्रेंड के साथ अपनी गर्लफ्रेंड जे उनका बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा होता है। इधर हॉस्पिटल में जो हिचुल की आंट होती है उसकी सिस्टर सोमी से पूछ रही होती है क्या तुम इस लड़की के बारे में जानती हो? बोल रही होती है कि मैंने कई बार हिचुल को इसके बारे में बात करते हुए सुना है, लेकिन आज से पहले मैंने कभी इसे देखा नहीं था और शायद यही होगी वो लड़की, क्योंकि इसके पास हमारी मॉम की रिंग है और हिचुल ने मुझे बताया था कि वो उसे प्रपोज भी करने वाला है इसी रिंग से। यंगजू छुपते छुपाते हुए किसी तरीके से कॉरिडोर में पहुंच जाती है। तभी वो देखती है कि सामने से हिचुल के आंट और अंकल आ रहे होते हैं। उनको देखते ही वो एक रूम के अंदर घुस जाती है और उसी टाइम पर एक लेडी उस रूम से बाहर निकलती है। उस रूम के अंदर जो डॉक्टर होता है वो यंगजू की ओर देख रहा होता है। यंगजू कह रही होती है कि जो भी जो लेडी बाहर गई है मैं उसकी केयर टेक कर रही हूँ। डॉक्टर कुछ भी नहीं बोलता। फिर योंगजू डोर ओपन करती है और वो देखती है कि आंट और अंकल वहां से जा रहे होते हैं। तभी मौके का फायदा उठाकर वो बाहर निकल जाती है उस रूम से। जैसे वो कुछ दूरी पर पहुंचती है तभी उस रूम से डॉक्टर बाहर निकलता है और वो योंगजू को रोक लेता है। वो डॉक्टर रोक कर योंगजू से बोल रहा होता है कि ये तीसरा महीना है तो फिर तुम्हें केयरफुल रहना चाहिए, मिसकैरेज को अवॉइड करने के लिए खाना रेगुलरली होना चाहिए। ये कहकर वो डॉक्टर रूम के अंदर चला जाता है। वहीं पर हिचुल के आंट और अंकल भी रुक जाते हैं और वो देख रहे होते हैं कि जिस रूम के अंदर वो डॉक्टर गया होता है वो रूम होता है गायनोकोलॉजिस्ट का। ये सब देखकर वो फैमिली मेंबर्स के पास लौटते हैं, उन्हें ये सारी बातें बता देते हैं। हिचुल का अंकल बोल रहे होते हैं कि इस लड़की ने बताया था कि इसकी मिस्टेक है, लेकिन हिचुल की भी बहुत बड़ी मिस्टेक है। ये सब सुनकर योंगजू बहुत ज्यादा परेशान हो रही होती है। दूसरी ओर रेस्टोरेंट में हिचुल अपनी एक नी को बेंड करके अपनी गर्लफ्रेंड के सामने बैठा होता है और उसे बता रहा होता है कि वो उसे कितना प्यार करता है। उसे प्रपोज करने के बाद वो अपने पॉकेट में हाथ डालता है रिंग निकालने के लिए, लेकिन उसे रिंग नहीं मिलती है। इस वजह से वो अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज नहीं कर पाता। इधर यंगजू हिचुल के फैमिली मेंबर के साथ घर पहुंच जाती है और वहां पर उसके लिए रूम रेडी किया जा रहा होता है। हिचुल के फादर योंगजू के पास जाते हुए बोल रहे होते हैं कि जब तक हिचुल नहीं आता तुम यहीं पर रहो और जब वो आ जाएगा तो फिर हम बात करेंगे। ये कहकर वो रूम से बाहर चले जाते हैं। दूसरी ओर हिचुल अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज ना करने के कारण बहुत ज्यादा उदास होता है और वो अपने फ्रेंड के साथ ड्रिंक कर रहा होता है। तभी हिचुल के फोन पे कॉल आता है और उसे पिक करता है उसका फ्रेंड। फ्रेंड पिक करने के बाद हिचुल को बता रहा होता है कि तुम्हारे फादर का कॉल है। ये सुनते ही हिचुल परेशान हो जाता है। फिर वो अपने फादर का कॉल पिक करता है। फादर हिचुल से बोल रहे होते हैं कि तुम अभी कहाँ पर? हिचुल उन्हें बता रहा होता है कि हम बुसान में हूँ। फिर उसके फादर बोल रहे होते हैं कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड है ना। हिचुल सरप्राइज होता है और बोल रहा होता है कि आपको कैसे पता। हिचुल के फादर बोल रहे होते हैं कि तुम वापस कब आने वाले हो।
तुम्हें कल जल्द से जल्द वापस आना होगा और ये कहकर वो कॉल कट कर देते हैं। कुछ देर बाद योंगजू अपने रूम से बाहर निकलती है और वो नीचे जा रही होती है, तभी वो देखती है कि वहाँ पर वो सारे फैमिली मेंबर बैठे होते हैं और बात कर रहे होते हैं आपस में। उन सबको देखकर योंगजू वापस रूम में चली जाती है और वो देखती है कि वहाँ पर एक रोप पड़ी होती है।
में
फिर वो एक रोप को एक जगह पर बांधती है और विंडो के थ्रू नीचे जा रही होती है। रोप पे लटकते हुए विंडो के थ्रू वो बाहर निकलती है। उसी टाइम पर काफी सारे लोग घर से बाहर निकलते हैं, इस वजह से वो रोप पे ही लटकी रहती है।
उन
उनके जाने के बाद वो नीचे धीरे धीरे करके उतर रही होती है, तभी वो एक विंडो पे पहुंच जाती है और वो विंडो अचानक से ओपन हो जाती है।
उस
उस विंडो पे हिचुल की ग्रैंड मदर होती है और वो आसमान की ओर देख रही होती है और अचानक से वो स्टोरी सुनाने लग जाती है। वो स्टोरी बहुत ज्यादा लंबी होती है, इस वजह से योंगजू परेशान हो जाती है और वापस अपने रूम में चली जाती है।
है।
अगली सुबह हिचुल अपनी गर्लफ्रेंड जेउन से मिल रहा होता है।
अगली
जेउन कह रही होती है, मुझे लगा था कि तुम काफी टाइम तक यहाँ पर रहोगे, क्या तुम वापस जा रहे हो अपने रिंग के लिए? तुम बहुत ज्यादा स्वीट हो। हिचुल बोल रहा होता है कि मैं स्वीट नहीं बल्कि स्टूपिड हूँ। जेउन कुछ भी नहीं बोलती। फिर हिचुल कह रहा होता है, क्या तुमने सोचा है कि तुम योंगकोंग आ जाओ? जेउन कह रही होती है कि तुम दोबारा इस बारे में बात कर रही हो, हमने फैसला किया था कि हम दोनों साथ में सियोल हॉस्पिटल जाएंगे।
हिचुल
कह रहा होता है कि मैं भी जाना चाहता हूँ, लेकिन जो योंगकोंग विलेज का वेदर है और वहाँ की जो सीनरी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है।
तभी
तभी जियोन कहती है कि हाँ मैं वहाँ पर जाऊंगी। ये सुनते ही हिचुल खुश हो जाता है और बोल रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि तुम झूठ बोल रही हो, तुमने इतनी आसानी से इसका जवाब दे दिया है। दूसरी ओर हिचुल के घर पे योंगजू सोमी के साथ खाना खा रही होती है।
है।
वहीं पर हिचुल की आंट और भी कई लेडीज बैठी होती हैं जो कि योंगजू और हिचुल के बारे में बात कर रही होती है। फिर वहाँ पर हिचुल के फादर आते हैं और योंगजू से बोल रहे होते हैं कि तुम ढंग से खाना खाना। योंगजू ने thank you कहती है और साथ ही में उन्हें फादर भी बोल देती है। ये सुनकर वो सारी लेडीज हिचुल के फादर से बोल रही होती है कि आपको भी रिप्लाई करना चाहिए, welcome dot in law. फिर हिचुल के फादर योंगजू से बोल रहे होते हैं कि मैंने सोमी से सुना कि तुम स्पा जाना चाहती हो।
फिर
वो सारी लेडीज योंगजू से बोल रही होती है कि तुम्हें अपने इन लॉ के साथ स्पा जाना चाहिए, तुम्हारा रिलेशन बहुत ज्यादा क्लोज होगा।
काफी
काफी देर तक सोचने के बाद योंगजू उनकी बात मान जाती है और वो हिचुल की आंट, उसकी सिस्टर और ग्रैंड मदर के साथ स्पा चली जाती है।
इधर हिचुल योंगकंग विलेज में पहुंच गया होता है तो फिर उसे ट्रेन स्टेशन से पिक करने के लिए उसके अंकल वहां पर आते हैं।
हिचुल के अंकल उसे पिक करते हैं, स्पा लेकर जा रहे होते हैं। हिचुल पूछ रहा होता है कि आप सारे स्पा क्यों चले गए हो एकदम से? हिचुल के अंकल कह रहे होते हैं कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ, अब तुम बड़े हो गए, इस वजह से मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ। तुम्हारी आंट से शादी करने से पहले मेरे पीछे काफ़ी सारी लड़कियाँ पड़ी थी, लेकिन मैं तुम्हारी आंट से शादी की क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी, अब वो भी तुम्हारा एक बेबी कैरी कर रही है। हिचुल बोल रहा होता है क्या आंट मेरा बेबी कैरी कर रही है? अंकल गुस्से में आते हैं और वो कुछ भी नहीं कहते हैं। कुछ ही देर में वो स्पा के बाहर पहुंच जाते हैं। स्पा के अंदर योंगजू देख रही होती है कि वो सारे फैमिली मेंबर कुछ देर के लिए सो गए होते हैं। फिर वो स्पा रूम से बाहर निकलती है और रेडी होकर वहां से बाहर चली जाती है। योंगजू के बाहर पहुंचते ही वहां पर अनाउंसमेंट कराई जा रही होती है कि जो हिचुल की फियांसे है वो गायब हो गई है।
अनाउंसमेंट
सुनते ही योंगजू भागना स्टार्ट करती है और वो बस की ओर जा रही होती है। तभी उसे वहां पर हिचुल देख लेता है। किसी तरीके से योंगजू एक बस में चढ़ जाती है। जब वो अंदर पहुंची तो फिर वो देखती है कि वो एक बस का रेस्टोरेंट होता है। फिर वो नीचे उतरती है और देखती है कि उसके सामने हिचुल खड़ा होता है और उससे बोल रहा होता है कि तुम तो उस दिन मुझे ट्रेन में मिली थी। योंगजू गुस्से में कह रही होती है कि आखिरकार मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। हिचुल पूछ रहा होता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। योंगजू कह रही होती है कि मेरे पास टाइम नहीं है और ये सब उस रिंग की वजह से हो रहा है। हिचुल बोल रहा होता है कि तुम्हें रिंग के बारे में कैसे पता, कहीं तुम यहाँ पर मेरी फियांसे बनकर स्वीडलिंग तो नहीं कर रही। योंगजू बोल रही होती है कि तुम ये सब बात मत करो, सिर्फ मेरा बैग वापस कर दो। हिचुल कह रहा होता है कि तुमने मेरी रिंग चुराई है। योंगजू से बता रही होती है कि तुम्हारी रिंग तुम्हारे फादर के पास है, तुम ये बता दो कि मेरा बैग कहाँ पर है।
बस
हिचुल बोल रहा होता है कि मुझे नहीं पता, अब मुझे समझ आया कि तुम मुझे जानबूझकर उस ट्रेन में पीट रही थी, तुम वाकई में एक रियल प्रो हो।
हो।
योंगजू बोल रही होती है क्या तुम मेरे साथ ऐसे बात करोगे? हिचुल बोल रहा होता है कि हाँ ऐसे करूंगा, जो भी मेरे साथ हुआ है इस वजह से।
से
तभी वहाँ पर हिचुल के फादर आते हैं और उसे पीटना स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि उन्होंने हिचुल की बात सुन ली होती है। फिर वो सारे घर पे पहुंचते हैं। वहां पर पहुंचकर हिचुल बोल रहा होता है कि फादर मुझे नहीं पता और मैं नहीं जानता कि ये कौन है, क्या आपको मुझे भरोसा नहीं है?
फिर
आंट हिचुल से बोल रही होती है कि ये लड़की ऐसा क्यों बोल रही है। हिचुल कह रहा होता है कि मैं भी तो ये जानना चाहता हूँ। फिर वो योंगजू से चिल्लाकर पूछ रहा होता है कि तुम कौन हो और यहाँ पर तुम क्या कर रही हो। सोमी हिचुल से कह रही होती है कि अगर तुम उससे ऐसे बात करोगे और उसे डराओगे तो फिर वो कैसे बात करेगी, और क्या तुम्हें पता है कि वो प्रेग्नेंट है। हिचुल अपने अंकल से बोल रहा होता है कि आप कुछ भी सेंस नहीं कर पा रहे हो कि यहाँ पर सब कुछ गलत हो रहा है। अंकल कह रहे होते हैं कि तुम्हारी बात में पॉइंट तो है। तभी योंगजू एक्टिंग करना स्टार्ट करती है और बोल रही होती है कि सारी मेरी गलती, मुझे यहाँ पर आकर प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करनी चाहिए थी और ना ही झूठ बोलना चाहिए था। ये सुनकर हिचुल खुश जाता है और बोल रहा होता है कि मैंने पहले ही बोला था ना आप सबको, ये झूठ बोल रही है। योंगजू बोल रही होती है कि मैं हिचुल के स्कूल की लड़की नहीं हूँ, लेकिन जो मेरा प्यार है हिचुल के लिए वो बिल्कुल सच्चा है।
मैं तो कॉलेज भी नहीं गई हूँ। जब मैंने सुना कि हिचुल अपनी उस फ्रेंड से बात कर रहा है तो फिर मैं कुछ भी नहीं कह पाई क्योंकि मुझे पता था कि मैं कॉम्पीट नहीं कर पाऊंगी। मैंने प्रे किया था कि ये मेरे पास वापस आ जाएगा, लेकिन इसने मुझे पूरी तरीके से कट ऑफ कर दिया।
ये कहकर वो रोना स्टार्ट कर देती है। तो फिर जो हिचुल के अंकल होते हैं वो हिचुल को कर्ज करने लग जाते हैं। योंगजू वहां से जा रही होती है, तभी हिचुल के फादर उसे रोकते हैं और बोल रहे होते हैं कि मैं पूरी बात जानना चाहता हूँ ढंग से, जो भी तुम हिचुल के बारे में जानती हो। हिचुल बोल रहा होता है कि फादर ये बहुत ही अच्छा आइडिया है, क्यों ना ऐसा करें कि इससे इसकी आईडी के बारे में पूछा जाए। हिचुल के अंकल बोल रहे होते हैं कि तुम कैसी बात कर रहे हो, क्या हम किसी क्रिमिनल को इंटेरोगेट कर रहे हैं। योंगजू हिचुल से बोल रही होती है क्या मुझे ये सब करना होगा। हिचुल बोल रहा होता है कि तुम फ्रैंक होकर बता दो कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता, और वैसे कैसे पता होगा क्योंकि हम सिर्फ एक ही बार मिले हैं ट्रेन पे। योंगजू बोल रही होती है कि हिचुल अपनी फैमिली का इकलौता बेटा है।
हिचुल की मॉम को बहुत सारी परेशानी उठाना पड़ी उसे कैरी करने के लिए, यहाँ तक कि उसने कई लेडीज से पैंटी भी बोरो करी है। और हिचुल ने मुझे ये बताया कि जब उसकी बहन का जन्म हुआ था उसी दौरान उसकी मॉम की मौत हो गई थी। हिचुल की ग्रैंड मदर बहुत अच्छी है, लेकिन उसकी मॉम की मौत के लिए सबने उन्हें डांटा है। ये सुनकर हिचुल चौंक जाता है और वो सोमी से बोल रहा होता है क्या तुमने ये सारी बातें बताई हैं। योंगजू कह रही होती है कि हिचुल एक टॉप स्टूडेंट था और उसका एक दोस्त था योंगडू जो कि इसे बुली करता था, यहाँ तक इसकी फाइट भी हुई और इसका सर भी फट गया था। सारे फैमिली मेंबर योंगजू का बिलीव कर रहे होते हैं। तभी हिचुल की आंट उससे बोल रही होती है कि तुम अभी इसे फ्रॉड बोलोगे। अचानक से हिचुल के फादर खड़े होते हैं और वो हिचुल को पीटना स्टार्ट कर देते हैं। योंगजू ने रोक रही होती है और बोल रही होती है कि अगर आपको पनिश करना है तो फिर मुझे करो, क्योंकि हिचुल बोल रहा है कि वो एबॉर्शन करवा के रहेगा, लेकिन मैं ये अकेले नहीं करवा सकती हूँ। ये कहकर वो दूर हट जाती है और उसके जो फादर होते हैं वो हिचुल को पीटना स्टार्ट कर देते हैं और साथ ही में उसे घर से बाहर निकाल देते हैं। रात को हिचुल अपनी फार्मेसी में होता है, तभी वहां पर योंगजू पहुंच जाती है। हिचुल योंगजू को देखकर बोल रहा होता है कि यहाँ पर सिर्फ हम दोनों हैं, क्यों ना हम दोनों फ्रैंक हो जाएं। योंगजू कह रही होती है कि मुझे मेरा बैग वापस चाहिए बस। हिचुल कह रहा होता है कि मुझे किसी बैग के बारे में याद नहीं है और मुझे नहीं फर्क पड़ता कि वो कितना प्रीशियस है वो क्रैपी बैग। योंगजू गुस्से में बोल रही होती है कि तुम उसे क्रैपी बैग बोल रहे हो, क्या तुम्हें पता है कि उसके अंदर क्या था? ठीक है अब मैं यहीं पर वेट करूंगी जब तक कि वो तुम्हें मिल नहीं जाता है। हिचुल कह रहा होता है कि मैं भी देखता हूँ कि तुम क्या करोगी। तभी योंगजू हिचुल को चांटा मार देती है। उसी टाइम हिचुल की सिस्टर सोमी वहां पर पहुंच जाती है। उसे देखते ही योंगजू अपने गाल पे हाथ रख लेती है।
सोमी हिचुल के पास जाके उसे पीटते और बोल रही होती है कि तुम एक लड़की पे हाथ कैसे उठा सकते हो। हिचुल कुछ भी नहीं कह पाता और उसके बाद सोमी और योंगजू घर वापस लौट जाते हैं। सबके सोने के बाद योंगजू रेडी होती है और वो बाहर जा रही होती है। जैसे ही वो अपनी हील्स लेने जा रही होती है तभी वहाँ पर हिचुल की ग्रैंड मदर पहुँच जाती है। वो उसे रोकती है और अपने साथ किचन में लेकर चली जाती है। थोड़ी देर बाद हिचुल की आंट किचन की ओर आती है और वो देखती है कि वहाँ पर जो योंगजू होती है वो हिचुल की ग्रैंड मदर को खाना खिला रही होती है। अगली सुबह फार्मेसी में हिचुल होता है तो फिर वहाँ पर एक पर्सन आते हैं और वो उससे बोल रहे होते हैं कि मैंने लाइफ में बहुत कुछ किया लेकिन कभी भी मैंने अपने वाइफ को नहीं छोड़ा है। ऐसे इसके बाद कई और भी पेशेंट आते हैं और वो सारे इसी टॉपिक पे बात कर रहे होते हैं हिचुल से, क्योंकि पूरे विलेज में बात फैल गई होती है कि हिचुल ने अपनी गर्लफ्रेंड को प्रेग्नेंट कर दिया है और वो उसे छोड़ रहा है। इधर यंगजू सोमिन के साथ एक स्कूल में जाती है।
है।
वहाँ पर पहुंचकर सोमिन बता रही होती है कि यहाँ पर ज्यादा बुक नहीं है, इस वजह से सारे बच्चे यहाँ पर खेलते रहते हैं।
है। और हैं।
सारी बुक खरीदने के लिए करीबन फोर मिलियन वॉन लगेंगे। कुछ देर बाद हिचुल घर पे पहुंच जाता है। फिर वो अपने रूम में जाता है छुपकर और वहाँ पर सामान चेक कर रहा होता है योंगजू का। उसे योंगजू के पर्स में उसकी आईडी मिल जाती है और उसे निकाल कर वहां से लेकर जा रहा होता है।
है।
तभी रूम में योंगजू पहुंच जाती है और जैसी वो हिचुल को देखती है कि उसके हाथ में आईडी होती है वो उसे लड़ना स्टार्ट कर देती है। योंगजू वो आईडी छीनने में कामयाब हो जाती है और उसे छीनकर वो अपने टॉप में रख लेती है। हिचुल वो आईडी नहीं ले पाता। फिर वो योंगजू से बोल रहा होता है कि तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो।
योंगजू
जो कह रही होती है कि मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे मेरा बैग वापस चाहिए। तभी वहां पर हिचुल को उसके फादर की आवाज सुनाई देती है तो फिर जल्दी से उठता है और वहां पर एक रखा हुआ गिलास लेकर भाग जाता है। उस गिलास को वो अंदर से पकड़ता है ताकि उसके फिंगरप्रिंट उस गिलास पे ना आए और वो ले जाकर अपने फ्रेंड योंग डुक को दे देता है क्योंकि वो एक ऑफिसर होता है।
है।
हिचुल उससे बोल रहा होता है कि तुम इसे फोरेंसिक लैब में ले जाओ और वहां पर फिंगरप्रिंट्स जो लगे हैं इस पे उसके बारे में डिटेल्स निकलवाओ। योंगडू वो ग्लास लेकर वहां से चला जाता है।
है।
रात को योंगजू हिचुल के फैमिली मेंबर के साथ बैठी होती है, उनके साथ में डिनर कर रही होती है और वो सारे बहुत ज्यादा खुश होते हैं। थोड़ी देर बाद योंगजू बाहर जाती है और फोन बूथ पे अपनी सिस्टर को कॉल करती है।
है।
कॉल पर ज्यादा देर तक योंगजू बात नहीं करती लेकिन उन दोनों में बहस हो जाती है, इस वजह से वो कॉल कट कर देती है।
है।
अगले दिन योंगजू हिचुल के फादर, उसकी सिस्टर और आंट और ग्रैंड मदर के साथ खाना खा रही होती है। सोमन उन सबको बता रही होती है कि योंगडुक को चोट लग गई है, इस वजह से वो पेपर बॉय कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। योंगजू पूछ रही होती है कि ये पेपर बॉय कॉन्टेस्ट क्या है। फिर सोमिन उसे बता रही होती है कि हमारे टाउन में कॉन्टेस्ट होता है और बाकी सारे टाउन का सबसे बेस्ट लड़का वहां पर आता है और कॉम्पीट करता है।
है।
हिचुल के फादर बोल रहे होते हैं कि कॉम्पिटिशन में ज्यादा टाइम नहीं रह गया और हमने मीटिंग अरेंज की है, लेकिन हमें नहीं पता कि कौन पार्टिसिपेट करेगा।
आज।
तभी योंगजू पूछ रही होती है कि इसमें प्राइस कितना है। सोमिन बता रही होती है कि करीबन फोर मिलियन वॉन से ज्यादा। ये सुनते ही योंगजू मुस्कुराने लग जाती है और वो सोमिन की ओर देख रही होती है।
है।
कुछ देर बाद योंगजू हिचुल को घर पे इन्वाइट करते है, उसे खाना खिला रही होती है।
है।
हिचुल बोल रहा होता है लगता है कि मेरे फादर को तुम पे शक हो गया, इस वजह से तुमने मुझे यहाँ पर बुलाया है। योंगजू बड़े क्यूटी तरीके से उससे बोल रही होती है कि तुम पेपर बॉय कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना होगा। हिचुल बोल रहा होता है क्या तुम्हें मैं स्टूपिड लगता हूँ। तभी वहां पर उसकी आंट आती है और वो हिचुल से बोल रही होती है कि तुम्हें पार्टिसिपेट करना होगा और ये कहकर वो चली जाती है।
है।
हिचुल कुछ भी नहीं समझ पा रहा होता। फिर वहां पर उसके फादर आते हैं और उससे बोल रहे होते हैं कि तुम्हें पेपर बॉय कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना होगा। हिचुल ना नहीं कह पाता और वो मान जाता है। फिर इसके बाद वो योंगडुक के घर पे जाता है उससे फॉर्म लेने के लिए। फिर वो फॉर्म लेकर वापस चले जाता है। अगली सुबह योंगजू के साथ होती है और वो फॉर्म देख रही होती है। साथ ही वो हिचुल से बोल रही होती है कि तुम कॉम्पिटिशन जीत जाओगे, मैं अपने आप यहाँ से चली जाऊंगी। फॉर्म को पूरी तरीके से पढ़ने के बाद योंगजू हिचुल की फिजिकल ट्रेनिंग स्टार्ट करती है।
है।
काफी दिन तक फिजिकल ट्रेनिंग के बाद अब वो मिर्चें खाना स्टार्ट कर देता है। इन सब के बाद योंगजू से प्रैक्टिस करा रही होती है कि उसे कैसे हंसना है, ताकि कंपटीशन के दौरान जब उसके सामने जज बैठे हो तो फिर वो उन्हें अपनी स्माइल दिखा सके।
है। के
स्माइल की प्रैक्टिस करने के बाद योंगजू हीचुल को एक शॉप में लेकर जाते हैं और वहाँ पर उसके लिए एक सूट दिलाती है।
है।
सूट को पहनने के बाद वो हीचुल को देखते ही रह जाते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हैंडसम लग रहा होता है।
थोड़े दिन
बाद हीचुल डांस और मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस कर रहा होता है, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हो पाता है। योंगजू कह रही होती है कि इसके पास कोई भी स्पेशल टैलेंट नहीं है,
क्या कुछ ऐसा है कि जो तुम कर सकते हो वो भी परफेक्टली?
ये सुनते ही हिचुल योंगजू को अपने रूम में लेकर जाता है। फिर वहाँ पर वो एक गिटार निकालता है, गिटार को प्ले करता है और साथ ही में गाना गाने लग जाता है।
वो उस
योंगजू हिचुल की ओर देखने लग जाती है और बहुत ज़्यादा खुश होती है। काफ़ी देर तक उसकी ओर देखने के बाद हिचुल पूछ रहा होता है कि ये कैसा है। योंगजू बोल रही होती है कि उतना खास भी नहीं है। हिचुल बोल रहा होता है क्या फिर मैं ना करूँ। योंगजू कह रही होती है कि नहीं तुम यही करना। ये कहकर वो जल्दी से बाहर चली जाती है।
कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं प्रैक्टिस करते हुए। फिर एक दिन हीचुल योंगजू को एक जगह पर लेकर जाता है और वो एक लेक के पास बैठे हुए होते हैं।
हीचुल योंगजू को बता रहा होता है कि ये हमारे टाउन की बेस्ट स्पॉट है।
योंगजू कह रही होती है कि ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि तुम यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ रहते हो।
हीचुल
बोल रहा होता है कि ये बात तो जेन को कहनी चाहिए। योंगजू कह रही होती है क्या वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है? हीचुल हाँ बोलता है और वो बता रहा होता है कि मेरी गर्लफ्रेंड यहाँ पर नहीं आना चाहती है। योंगजू बोल रही होती है कि तुम दूसरों को चीट कर सकते हो लेकिन अपने आप को नहीं। मुझे नहीं पता कि तुम्हारी क्या सिचुएशन है, लेकिन तुम्हें उसे बता देना चाहिए कि तुम उससे शादी करना चाहते हो और तुम्हें उससे दोबारा इस बारे में बात करनी चाहिए।
हो
क्या तुम्हें लगता है कि झूठ बोलना इतना आसान है? झूठ बोलना भी एक माइंड इंटेंस गेम है क्योंकि जो शुरुआत और एंड होता है वो मैच करना चाहिए स्टोरी से। हिचुल बोल रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि तुम मुझे एक थीसिस समझा रही हो, वैसे ही मैं आसानी से पहचान लेता हूँ, तुम्हारा झूठ मेरे पे काम नहीं करेगा।
और
जब नॉर्मल लोग झूठ बोलते हैं तो फिर वो दिखाई देता है, लेकिन जब तुम सच बोलती हो तो फिर तुम्हारा चेहरा लाल हो जाता है। योंगजू कह रही होती है क्या तुम ट्राई करना चाहोगे? हिचुल हाँ कहता है और उससे बैट लगा लेता है। योंगजू कह रही होती है कि अब तुम बताना कि मैं झूठ बोल रही हूँ या फिर नहीं। अचानक से योंगजू हीचुल की ओर घूरकर देखने जाती है और काफ़ी देर तक देखने के बाद शर्माते हुए बोल रही होती है कि अब मैं क्या करूं, मुझे तुम्हें बताना होगा कि मैं तुम्हें पसंद करने लग गई हूँ। हीचुल से देखकर बोल रहा होता है कि काफ़ी स्ट्रेंज है क्यों तुम्हारा चेहरा लाल हो रहा है, कहीं तुम सच तो नहीं बोल रही हो। योंगजू मुस्कुराते हुए खड़ी होती है और बोल रही होती है कि तुम दोबारा मेरे झांसे में आ गए हो, मैं तो झूठ बोल रही हूँ, तुम कभी भी मेरा मैचअप नहीं कर पाओगे और एक बात बोलूँ तो फिर तुम यहीं के लिए फिट हो और जब तुम्हारी गर्लफ्रेंड यहाँ पर आए तो फिर वो ये जान जाएगी। ये कहकर वो वापस लौट जाती है। घर पहुँचते ही वहाँ पर सोमी से बता रही होती है कि तुम्हारी सिस्टर उसकी फ्रेंड यहाँ पर आए हैं। योंगजू कंफ्यूज होती है, तभी वो देखती है कि वहाँ पर जो फ्रेंड और उसकी सिस्टर आए होते हैं असल में वो उसके सेलमेट होते हैं। उन दोनों को देखते ही योंगजू सरप्राइज होती है।
हैं।
फिर वो उन्हें अपने रूम में लेकर जाते हैं और पूछ रहे होते हैं कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और तुम जेल से कैसे छूटे। तो फिर वो बता रहे होते हैं कि हमारी एक्टिंग उतनी अच्छी नहीं है लेकिन हम पैसे देकर छूट गए हैं।
और
काफी कुछ पता करने के बाद हमें पता चला कि तुम इस विलेज में आई हो और एक फैमिली में रह रही हो। साथ ही हमें ये पता है कि तुम यहाँ पर ग्राउंड वर्क कर रही हो और हम चाहते हैं कि हमारा भी इसमें एक हिस्सा हो। योंगजू कह रही होती है क्या तुम्हें पता है कि हीचुल के अंकल एक कॉप हैं। फिर वो सेलमेट बोल रहे होते हैं कि अगर तुम ऐसा कहोगी तो फिर हम उन सबको बता देंगे कि हम सारे ही सेलमेट हैं। योंगजू कुछ भी नहीं कहती। अगली सुबह वो उन दोनों को कैफे में लेकर जाती है। वहाँ पर जो सेलमेट होती है वो योंगजू से बोल रही होती है कि हम ज़्यादा ग्रीडी नहीं हो रहे हैं, जो भी तुम प्लान बनाने वाली हो पैसों के लिए हम चाहते हैं कि उसमें हमारा भी शेयर हो बस।
हैं।
योंगजू बोल रही होती है कि ठीक है,
जो मैं कहूँगी तुम्हें वो मानना पड़ेगा।
वो दोनों उसकी बात मान जाते हैं। अगले दिन वो पेपर बॉय कॉन्टेस्ट होता है तो फिर उससे पहले पूरे टाउन में पेपर बेची जा रही होती है एक मार्केट में। उन्हें बेचने के बाद जितना भी पैसा होता है वो एक बॉक्स में रखा जा रहा होता है। वो दोनों सेलमेट बहुत ज़्यादा हैरान होती है और वो बोल रही होती है कि ये तो बहुत ज़्यादा पैसा है।
सारी पेपर्स के बिकने के बाद वो मार्केट क्लोज हो जाती है, फिर वो कॉन्टेस्ट स्टार्ट हो जाता है पेपर बॉय का।
काफी टाउन से कई लड़के आए होते हैं और जो सबसे फेवरेट होता है वो होता है संग सांग बे, जो कि योंगी टाउन का होता है।
एक एक करके सारे मेंबर्स उस स्टेज पर आते हैं।
आखिर में बारी होती है हिचुल की। हिचुल जैसे ही स्टेज पर पहुंचता है तो फिर उसे अपने आप को इंट्रोड्यूस करना होता है, लेकिन वो ढंग से इंट्रोड्यूस नहीं कर पाता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नर्वस होता है। वहीं पास में योंगजू बैठी होती है और वो हिचुल की ओर देखकर बोल रही होती है कि तुम्हें स्माइल करना चाहिए। हिचुल बड़े ही अजीब तरीके से स्माइल करता है, जजेस की ओर देख रहा होता है, जिस वजह से जजेस बहुत ज़्यादा डर जाते हैं उसकी वियर्ड स्माइल से। फिर इसके बाद वो सारे बैक स्टेज जाते हैं और अपनी परफॉर्मेंस की तैयारियां कर रहे होते हैं। योंगजू बैक स्टेज जाते हैं और हिचुल के पास जाके पूछ रही होती है कि तुम्हें वहाँ पर क्या हो गया था, क्या तुम वाइब्रेट कर रहे थे? हिचुल कह रहा होता है कि मेरी कोई गलती नहीं है, लेकिन मैं ये कॉम्पिटिशन नहीं जीत सकता हूँ। योंगजू बोल रही होती है कि तुम कैसे कह सकते हो, तुम ही अपने टाउन की एक होप हो। तभी योंगजू को एक गाना सुनाई देता है तो फिर वो जाती है और वो देखते हैं कि वहाँ पर जो संगबे होता है एक गाना गा रहा होता है अपना गिटार लेकर, और यही सेम गाना हिचुल भी गाने वाला होता है। उस गाने को सुनकर जितने भी लोग वहाँ पर होते हैं वो सारे बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाते हैं।
योंगजू हिचुल के पास जाते है, उससे बोल रही होती है कि अब से तुम ये गाना नहीं गाओगे क्योंकि किसी ने पहले ये यूज कर लिया है।
एक एक करके सारे कंटेस्टेंट अंदर जाते हैं। फिर आखिर में बारी होती है हिचुल की। हिचुल अपना गिटार लेकर स्टेज पर पहुंच जाता है और बहुत ज़्यादा नर्वस होता है। फिर माइक पर हिचुल एक गाना स्टार्ट कर देता है और साथ ही में अपना गिटार प्ले कर रहा होता है और वो गाना उसे बोला होता है योंगजू। साथ ही में योंगजू अपनी सेलमेट के साथ तैयार होकर वहां पर पहुंच जाती है और वो भी हिचुल की हेल्प कर रही होती है कोरस गाने बाद बाकी सारे म्यूजिशियन भी प्ले करना स्टार्ट कर देते हैं, जिस वजह से हिचुल का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है।
इसके
वो सारे साथ मिलकर परफॉर्म कर रहे होते हैं, जितने भी लोग वहां पर होते हैं वो सारे झूमना स्टार्ट कर देते हैं। ये देखकर जो योंगी टाउन के लोग होते हैं वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। परफॉर्मेंस खत्म होने के बाद सबसे ज्यादा तालियां बजती है हिचुल की परफॉर्मेंस के लिए। तभी योंगी टाउन का जो हेड होता है वो स्टेज पर आता है और बोल रहा होता है कि ये डिस्क्वालिफिकेशन है क्योंकि इसने चीटिंग की है, तुम यहाँ पर अपने साथ में कई और लोगों को आए हो लेकर कोरस गाने के लिए। योंगजू टाउन हेड से बोल रही होती है कि ऐसा कहीं पर नहीं लिखा है। टाउन हेड बोल रहा होता है कि तुम कौन होती हो मुझसे ऐसे बात करने वाली, तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए। उसी टाइम हिचुल की फैमिली चिल्लाकर बोल रही होती है कि तुम्हारी डॉटर इन लॉ से ऐसे बात मत करो। ऐसे ही वो सारे बहस करना स्टार्ट कर देते हैं। फिर योंगजू सबको शांत कराती है और बोल रही होती है कि मैं सबसे माफी मांगना चाहती हूँ, मुझे पता है कि मुझे ये सब नहीं करना चाहिए था, लेकिन ये सब रूल में नहीं लिखा है। और रही बात तो फिर ये कॉन्टेस्ट पेपर बॉय का है, क्यों ना ऐसा करा जाए कि इसमें वाकई में पेपर बॉय इस्तेमाल किया जाए, क्यों ना एक पेपर ईटिंग का कॉन्टेस्ट कराया जाए। यहाँ पर सारे लोग इस बात के लिए मान जाते हैं। तो फिर आखिर में दो ही फाइनलिस्ट बचते हैं और वो होते हैं हिचुल और संगबे। उनके सामने दो टोकरी रखी होती है जिनपे की बहुत सारे पेपर्स होते हैं और कॉम्पिटिशन होता है कि जो सबसे ज्यादा पेपर्स खाएगा वही जीत जाएगा। फिर कॉम्पिटिशन स्टार्ट होता है। संगबे एक एक करके पेपर खा रहा होता है और वो देख रहा होता है हिचुल की ओर। हिचुल एक साथ बहुत सारे पेपर्स लेता है और अपने मुंह में डाल लेता है। ये देखकर संगबे घबरा जाता है और वो वहीं पर फोरफीट कर लेता है, यानी कि वो हार मान जाता है और ऑटोमेटिकली हिचुल को विनर घोषित कर दिया जाता है। सारे लोग बहुत ज्यादा खुश होते हैं। हिचुल के फैमिली मेंबर स्टेज पे पहुंच जाते हैं और वो हिचुल के साथ सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। योंगजू भी खुश होकर स्टेज पे पहुंचती है और वो हिचुल को हग कर लेती है। कॉन्टेस्ट खत्म होने के बाद वो सारे घर पहुंचते हैं और वहां पर सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। जो हिचुल को पैसा मिला होता है कॉम्पिटिशन से, वो पैसा
योंगजू ने सोमिन को दे दिया होता है ताकि वो उन बच्चों के लिए बुक्स ला सके। सोमिन बहुत ज़्यादा खुश होती है और जो बाकी के पैसे बचे होते हैं योंगजू कह रही होती है कि तुम्हें अपनी फैशन क्लास के लिए साइन अप कर लेना चाहिए इन पैसों से। सोमिन उसकी बात मान जाती है। थोड़ी देर बाद हेचुल रूम के बाहर खड़ा होता है, तभी योंगजू बाहर निकलती है। हेचुल उससे बोल रहा होता है क्या तुम आज यहाँ से जा रही हो? योंगजू कह रही होती है कि मैंने तुम्हारे फादर के ड्रॉअर में एक लेटर डाल दिया है, मैंने सारी बातें उस लेटर में लिख दी हैं और सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं। ऑनेस्टली कहूँ तो मैंने कई सारे डिसीजन रिग्रेट किए हैं यहाँ पर आने के, लेकिन आखिर में बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैं यहाँ पर आई और तुम्हारे सारे फैमिली मेंबर से मिल पाई। हेचुल उदास होकर बोल रहा होता है कि मैं तुम्हारा बैग भी नहीं ढूंढ पाया हूँ अभी। यंगजू कह रही होती है कोई बात नहीं, लेकिन तुम्हारी जो आज की परफॉर्मेंस थी वो बहुत अच्छी थी। तभी सोमी वहाँ पर आती है और वो हिचुल को बता रही होती है कि तुमसे कोई मिलने के लिए आया है। हिचुल बाहर जाता है वो देखता है कि वहाँ पर उससे मिलने के लिए जेयुन आई होती है।
है।
हिचुल जेयुन के पास जाता है, तभी योंगजू भी वहाँ पर आती है और वो देखती है कि जेयुन के हाथ में उसका बैग होता है। जेयुन हिचुल से बोल रही होती है कि जब तुम उस कैफे में आए थे तो फिर तुम ये बैग वहीं पर छोड़ गए थे।
है।
उसी टाइम बाकी सारे फैमिली मेंबर भी वहाँ पर आ रहे होते हैं, इस वजह से हिचुल जेयुन को वहाँ से बाहर लेकर चला जाता है।
थे। है।
दूसरी ओर यंग डुक ने यंगजा के फिंगरप्रिंट्स का पता लगा लिया होता है और वो उनकी डिटेल्स निकलवा रहा होता है। इधर हिचुल जेयुन से बात करने के लिए उसे उसी जगह पर लेकर जाता है जहाँ पर वो यंगजा के साथ गया होता है। वहाँ पर उसका जेयुन उससे बोल रही होती है कि वाकई में तुम्हें ये जगह सूट करती है, मुझे पता है कि तुम यहाँ पर रहना चाहते हो, लेकिन एक बात जरूरी है कि मैं यहाँ पर नहीं रह सकती हूँ, लेकिन आखिर में चॉइस तुम्हारी होगी, जो भी तुम चूज करोगे वो मेरे लिए ठीक होगा। मैं ज्यादा देर तक वेट नहीं कर सकती हूँ, इस वजह से तुम्हें अपनी ट्रू फीलिंग्स दिखानी होगी।
मैं
हिचुल सोचने लग जाता है और बोल रहा होता है कि ऑनेस्टली मुझे तुम्हें thank you बोलना चाहिए।
थोड़ी देर बात करके वो उसे वहाँ से भेज देता है। दूसरी ओर यंगडुक को जैसे ही योंगजू के बारे में पता चलता है वो उसकी डिटेल्स लेकर हिचुल के घर पे जा रहा होता है। हिचुल के फादर घर के बाहर होते हैं और वो सारा सामान चेक कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर एक पर्सन आता है, उनसे बोल रहा होता है कि मुझे सेफ की की चाहिए ताकि मैं अकाउंट को सेटल कर सकूँ। हिचुल के फादर बोल रहे होते हैं कि मैंने सारा पैसा बैंक में जमा करा दिया क्योंकि मेरी डॉटर इन लॉ ने बोला।
सकूँ।
वैसे क्या तुमने मेरी डॉटर इन लॉ को देखा है? वो पर्सन मना कर देता है। यंगजू अपने सेलमेट के साथ वहाँ से जा रही होती है, उसके पास वो सेफ होता है जिसमें कि वो सारे पैसे होते हैं, लेकिन वो सेफ खाली होता है और ये बात उसके सेलमेट को नहीं पता होती।
हैं।
वो सेलमेट उससे वो सेफ लेने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन यंगजू वो सेफ नहीं देती है।
है।
उन सेलमेट के पास ही चुल की वो डायमंड रिंग होती है। इस वजह से यंगजू उनसे बोल रही होती है कि तुम मुझे डायमंड रिंग दे दो तो फिर मैं तुम्हें ये सेफ दे दूँ। वो उसकी बात मान जाते हैं, वो उससे डायमंड रिंग एक्सचेंज कर लेते हैं और उसे छोड़कर वहीं पर चले जाते हैं।
दूँगी। हैं।
हिचुल घर पे होता है और वो अपने फादर के रूम में जाता है, उनके डेस्क में से वो यंगजू का लेटर निकाल के पढ़ रहा होता है। यंगजू भी घर पे पहुंच जाते हैं। फिर वो ग्रैंड मदर के पास जाती है, उनसे बोल रही होती है कि मुझे माफ कर दो, मैं अब यहाँ पर नहीं रह सकती हूँ। वो काफी इमोशनल हो जाती है, गुड बाय कह के वहाँ से जा रही होती है। तभी वहाँ से जाते हुए हिचुल के फादर उसे देख लेते हैं और उससे बोल रहे होते हैं कि तुम यहाँ से नहीं जाओगी बल्कि यहाँ से जाएगा हिचुल। फिर वो उसकी सिस्टर यानी कि सोमी से बोलते हैं कि तुम हिचुल को यहाँ पर लेकर आओ। उसी टाइम यंगडुक वहाँ पर पहुंच जाता है यंगजू की डिटेल्स लेकर। यंगडुक बताने ही जा रहा होता है यंगजू के बारे में, तभी हिचुल वहाँ पर आता है और वो उससे बोल रहा होता है कि तुम चुप हो जाओ और उसे जाने के लिए कहता है। हिचुल के फादर को लगता है कि वो ऐसा बोल रहा है यंगजू से, इस वजह से वो उसके पास जाते हैं, उसे पीटना स्टार्ट कर देते हैं। यंगजू उन सबको शांत कराती है, फिर वो उन सबसे बोल रही होती है कि मुझे ये बात पहले बता देनी चाहिए थी।
मेरा हेचुल के साथ कोई भी रिलेशन नहीं है, हम दोनों पहली बार ट्रेन पे मिले थे जैसे कि इसने बताया था।
था।
मैंने देखा कि एक चोर इसकी रिंग चोरी करके ले जा रहा है, इस वजह से मैं नीचे उतरी उस ट्रेन से इसकी रिंग वापस लेने के लिए। मैं एक कैदी थी जो कि पैरोल पे रिहा हुई हूँ।
लिए।
मुझे लगा कि आप सारे लोग समझेंगे कि मैं चोर हूँ, इस वजह से मैंने आप सबको नहीं बताया इस बारे में। प्लीज आप सब लोग मुझे माफ कर दो, आप सबने मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रीट किया है। मुझे डर था कि कहीं मैं आप सबको डिसअपॉइंट ना कर दूँ। सारे फैमिली मेंबर ये बात सुनकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं और कुछ भी नहीं कहते हैं।
हैं।
योंगडुक योंगजू से बोल रहा होता है कि आपको मेरे साथ चलना होगा स्टेशन। हेचुल कह रहा होता है कि कुछ भी गलत नहीं हुआ यहाँ पर, तो फिर तुम इसे जाने दो। यंगडुक कुछ भी नहीं कहता। फिर योंगजू वहां से चली जाती है। अगले दिन योंगजू की सिस्टर की वेडिंग होती है, तो फिर वो वहां पर पहुंच जाती है वेडिंग अटेंड करने के लिए। अपने सिस्टर से मिलकर वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।
लिए।
अब कुछ हफ्ते बीत गए होते हैं। हेचुल अपने घर पे होता है। फिर वो अपने फादर के रूम में जाता है और वो देखता है कि वहां पर एक चेयर रखी हुई होती है। हेचुल अपने फादर से बोल रहा होता है कि आपने मॉम की चेयर फिक्स कर दी।
दी है।
फादर बता रहे होते हैं कि मैंने फिक्स नहीं की बल्कि योंगजू फिक्स करके गई थी।
दूसरी ओर यंगजू एक रेस्टोरेंट में काम करने जाती है और एक नॉर्मल जिंदगी जी रही होती है। एक दिन काम खत्म करने के बाद वो बाहर जा रही होती है, तभी वो एक जगह पर रुक जाती है।
उस
उसी टाइम वहाँ पर हिचुल पहुंच जाता है और उससे बोल रहा होता है कि तुम बिना कुछ क्लियर करे यहाँ पर आ गई हो। यंगजू बोल रही होती है क्या अभी भी कुछ कंफ्यूजन है?
है।
हिचुल बोल रहा होता है क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारी वजह से मेरी फैमिली क्या सोचती है मेरे बारे में?
हम
दोनों काफी टाइम से लवर हैं, अब तुम एक पॉलिटिकल प्रिजनर बन चुकी हो, मैं दूसरी लड़की के लिए तुम्हें छोड़ रहा हूँ।
और हो।
यंगजू हंसते हुए बोल रही होती है कि तुम अभी झूठ नहीं बोल पाते हो। हिचुल कह रहा होता है कि मैं झूठ बोल सकता हूँ, क्या तुम बेट लगाओगे? यंगजू उसकी बात मान जाती है। अचानक से हिचुल यंगजू के करीब जाता है, उससे बोल रहा होता है कि तुम मेरी तरफ देखना और बताना कि ये सच है या फिर झूठ। फिर वो योंगजू की आंखों में देखता है और उससे बोल रहा होता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। तुम्हें ये कहने के लिए मैंने बहुत बार सोचा, कई बार तो ऐसा लगा कि मैं गिव अप कर दूँ, लेकिन आखिर में समझ आ गया कि मैं अपने आप से चीट कर रहा हूँ। जिस योंगजू को मैंने देखा था वो चाहती थी कि मैं अपने आप से ट्रू रहूँ और ये सच्चाई है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। यंगजू उसकी ओर देखकर बोल रही होती है कि तुम बैठ हार गए हो, तुम मुझे पैसे दो अब। हिचुल कह रहा होता है ठीक है, लेकिन तुम्हें मेरे साथ योंगकंग विलेज चलना होगा, वो बहुत ही अच्छी जगह है और तुम्हें पसंद भी आएगी। वहाँ पर काफी सारे अच्छे लोग हैं जो कि तुम्हें मिस कर रहे हैं। ये सुनकर योंगजू बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है और तभी हिचुल उसे हग कर लेता है। उसी टाइम उनके पास एक आदमी गुजरता है और वो हिचुल की पॉकेट में हाथ डाल के कुछ निकाल कर वहां से चला जाता है। योंगजू हिचुल से बोल रही होती है कि वो तुम्हारा वॉलेट लेकर चला गया है। हिचुल कह रहा होता है कि तुम उसे जाने दो, मुझे वो वॉलेट नहीं चाहिए। फिर योंगजू आगे की ओर देखती है और जो पर्सन भाग रहा होता है वो चीज लेकर वो रुक जाता है। फिर वो पीछे मुड़ता है और उसके हाथ में वो रिंग का बॉक्स होता है। इसके बाद वहां पर हिचुल के फ्रेंड आ जाते हैं। हिचुल योंगजू से बोल रहा होता है क्या तुम्हें याद नहीं कि हमारी स्टार्टिंग ऐसे ही हुई थी? योंगजू कुछ भी नहीं बोलती और मुस्कुराने लग जाती है। तो दोस्तों यहीं पर खत्म होती है मूवी।